हे गाइज तो कैसे हो आप लोग तो आज इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इस्टोकियोमेट्री के बारे में जो कि इस चैप्टर सम बेसिक कॉंसेट्स ओफ केमेश्ट्री का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है तो चली शुरू करते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं कि ये इस्टोकियोमेट्री आखिर होती क्या है तो ये वर्ड इस्टोकियोमेट्री दो ग्रीक वर्ड्स इस्टोकियन और मेटरन से मिलकर बनी है जिसमें से stoikian का मतलब होता है element और materan का मतलब होता है measure तो अब इससे हमें ये पता चला कि किसी भी element के measurement को ही हम stoichiometry कहते हैं तो चलिए अब इसकी definition को देख लेते हैं इसे और अच्छे से समझने के लिए So the quantitative relation between the number of moles of various products and reactants in a chemical reaction is called stoichiometry या फिर इसका एक और हम short definition में लिख सकते हैं stoichiometry is the calculation of reactants and products in a chemical reaction यानि कि जो calculations किसी भी reaction में reactants and products के बीच में होती है उनके quantitative relation यानि कि उनके mass या फिर volumes के basis पे उसे ही हम stoichiometry कहते हैं समझे बात को तो अब किसी भी stoichiometric calculation को करने के लिए हमें सबसे पहले उनके reactants और products को एक दूसरे से balance करना होता है तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किसी भी chemical equation को जो की balance नहीं है अल्रेडी उसे हम balance कैसे कर सकते हैं तो अब यह कुछ chemical equations हैं जिनने आपको balance करना है तो इसे हम कैसे करेंगे अब देखिए ध्यान से तो अब यहाँ पर जो first equation है वो है Fe plus O2 goes to Fe to O3 और इनके आगे इनके states यानिकी solid liquid या फिर gas का symbol भी लगा है आप देख सकते हैं तो इस balance करने के time पे हम इन symbols को ignore करेंगे तो अब हम यहाँ पर clearly देख सकते हैं क्योंकि इनके reactants और products का जो ratio है वो एक दूसरे से equal नहीं है जैसे कि यहाँ पर reactants में Fe है और product में Fe2 और इसी तरह reactant में O2 है और product में O3 तो अब हम इसे balance कैसे करेंगे आप ध्यान से देखिएगा इधर और समझिएगा तो सबसे पहले हम reactants और product दोनों के chemical formulas को जो की given है उन्हें side by side write down कर लेंगे तो यहाँ पर यह हो जाएगा Fe equal to 1 and O equal to 2 reactants का और product का हो जाएगा Fe equal to 2 and O equal to 3 अब यहाँ पर जो product है Fe to O3 यह एक single compound है इसलिए अगर हम इस compound से कोई भी number multiply करेंगे तो वो उस पूरे compound यानि की उस compound के सारे elements से multiply होगा समझे बात को तो चलिए अब इसे balance करते हैं तो इस side Fe को अगर हम 4 से into कर दें तो यह कितना हो जाएगा 41 जा 4 और अगर इस side product में हम इन्हें 2 से into कर दें तो यह कितना हो जाएगा Fe का 22 जा 4 और O का हो जाएगा 23 जा 6 तो अब यहाँ पर product के side Fe का तो बराबर आ गया लेकिन O का बराबर नहीं आ रहा है क्योंकि इस side है O का 2 और इस side है O का 6 तो अब हमें इन्हें equal करना है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे इस वाले O में 3 से into कर देंगे तो यह हो जाएगा कितना 3, 2, just 6 तो अब हो गया ना बराबर दोनो side तो अब यहाँ पर reactants में भी Fe का 4 है और O का 6 और यहाँ पर product में भी Fe का 4 है और O का 6 यानि कि दोनो सेम है तो यह हो गया balance समझे बात को और देखे यह कितना आसान है बस आपको कुछ नहीं करना दोनों में numbers into करके दोनों को equal कर देना है simple तो है तो अब जो number हमने इनके साथ multiply किया वो हम इस equation में इनके elements के आगे लिख देंगे तो यहाँ पर Fe के आगे हमने 4 को multiply किया तो हम यहाँ पर 4 लिख देंगे और उसी के बाद हमने O के साथ 3 को multiply किया तो हम यहाँ पर O के आगे 3 लिख देंगे और इसी तरह से similarly हम products में भी करेंगे तो हमने यहाँ पर products में Fe और O दोनों के आगे 2 into किया है तो हम इस पूरे compound के आगे 2 लगा देंगे समझे बात को तो अब इसी तरह से और भी chemical equations को हम balance करेंगे तो अब अगर इस second वाले को हम balance करें तो इसमें P equal to कितना है? यहाँ पर है P equal to 4 और इधर product में भी है P equal to 4 तो यह दोनों तो equal है तो इनमें हमें कुछ change करने की ज़रुरत नहीं बट इसका जो second element है वो reactant में O2 है और product में O10 है तो अब हम क्या करेंगे? हम reactant के O2 को किस से multiply करेंगे? कि O10 आ जाएगा? किस से multiply करेंगे? हम reactant के O2 को 5 से multiply करेंगे तभी वो आएगा 5 to 10 और यह equal हो जाएगा product के O से समझे बात को? तो अब finally इधर भी P equal to 4 आ गया और उधर भी P equal to 4 है और इधर भी O equal to 10 है और उधर भी O equal to 10 है तो यह भी balance हो चुका है तो इसी तरह से और आगे की भी questions बनाएंगे तो अब इसी तरह से third number भी कर लेते हैं तो इसमें भी हम सबसे पहले सारे compounds को side by side लिखेंगे तो अब यहाँ पर reactant में first compound सारा same रहेगा second compound में हम O को 5 से into करेंगे और यह हो जाएगा 5 to 10 अब product में भी reactant के according numbers डालेंगे तो अगर हम यहाँ पर इन दोनों को 3 से into करें और सबसे last वाले को अगर 4 से into कर दें तो यह हो जाएगा ना hydrogen का 8 और oxygen का 4 फिर हम क्या करेंगे इस उपर वाले oxygen के value से इस नीचे वाले oxygen के value को add कर देंगे तो यह कितना हो जाएगा 4 plus 6 equal to 10 और यहाँ पर जो reactant के oxygen का value है वो भी 10 ही है तो यह हो गया equal हैंस यह chemical reaction भी completely balance हो चुका है अब आपको एक और बात याद रखनी है कि इन equations को balance करने के लिए हम जो numbers डाल रहे हैं इनके आगे यानि कि जिन numbers से हम इने multiply कर रहे हैं इन numbers को हम stoichiometric coefficient कहते हैं या फिर इन्हें हम moles या फिर molecules भी बोल सकते हैं तो अब इसमें एक और last stage आपको समझनी है कि हम इन reactions के relation को words में कैसे लिख सकते हैं और यह आपको आगे इस से related questions भी solve करने में help करेगा तो for example हमें एक equation ले लेते हैं जो कि है CH4 plus 2O2 goes to CO2 plus 2H2O तो अगर देखा जाए तो इन्हें हम चार तरीकों से लिख सकते हैं words में तो first है कि 1 mole of CH4 reacts with 2 moles of O2 to give 1 mole of CO2 and 2 moles of H2O और जो second way है वो है 1 molecule of CH4 reacts with 2 molecules of O2 to give 1 molecule of CO2 and 2 molecules of H2O और जो third way है वो है 22.4 liter of CH4 reacts with 44.8 liter of oxygen to give 22.4 liter of CO2 and 44.8 liter of H2O और जो fourth इसका सबसे last way है वो है 16 gram of CH4 reacts with 2 into 32 gram of O2 to give 44 gram of CO2 and 2 into 18 gram of H2O ठीक है तो इन चारों तरीके से हम इस reaction को words में लिख सकते हैं तो अब जो हमारा next term है वो है stoichiometric calculations जो कि हम next video में पढ़ेंगे तो next video की link आपको description में और उपर i button में भी मिल जाएगी तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं directly उसे और अगर वीडियो अच्छे लेगे तो वीडियो को like कर दें कुछ अगर problem हो या फिर suggestion हो तो आप नीचे comment में लिख कर हमें बता सकते हैं और हमारे वीडियो को share भी कर दें अपने classmates के साथ जिने इस chapter में problems हैं तो मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तब तक के लिए take care and good bye